आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम Gujarat law university की बात करेंगे। जीसीएलयू बहुत ही सेंसिटिव मैटर है। बेसिकली हुआ क्या है कि यहाँ पे रेप, मॉलेस्टेशन, डिस्क्रिमिनेशन और होमोफोबिया के जो इंसिडेंट हैं वो रिपोर्ट किए गए हैं, तो it is quite dangerous. तो हम बात करेंगे इन सारी चीज़ों की, ठीक है। अब ये देखिए, ये समझिए कि जीएस पेपर फोर और जीएस पेपर टू के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और हमने UPSC का एक पूरा क्रैश कोर्स चलाया है, सात सौ सत्तर रुपये का ये कोर्स है। आमतौर पर इस तरीके के कोर्स काफ़ी महंगे आते हैं, जिसमें हम दो सौ प्लस घंटे live sessions, UPSC test series, current affairs, CSAT, ये सारी चीज़ें हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। इसकी क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं, तो जो क्लासेस हो चुकी उसके रिकॉर्डेड फॉर्म में लेक्चर्स आपको मिल ही गए हैं, तो फटाक से कोर्स को अवेल करें। तो यहां पे बात हो रही है Gujarat law university की, ठीक है, गुजरात नेशनल law university. क्या मामला है? मामला यह है कि यहां पे एक क्वीर स्टूडेंट ने बोला कि मेरे साथ मॉलेस्टेशन हो रहा है, हरासमेंट हो रहा है, और एक फीमेल ने अपने बैचमेट के ऊपर आरोप लगाया कि उसने मेरे साथ बलात्कार किया है। तो अब क्या हुआ कि एक कमेटी बैठाई गई और कमेटी अपने रिपोर्ट दी। कमेटी ने स्वतः संज्ञान लिया गया था, सुओ मोटो कॉग्निजेंस लिया गया था। यह क्या होता है? जब कोई इंपॉर्टेंट इशू को कोई नहीं देख रहा होता लेकिन वो इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है, तो कोर्ट उसको खुद ले, ले, ले देता है। आमतौर पे क्या होता है कि आप कोर्ट में पीआईएल डालते हो, कोर्ट में याचिका डालते हो, लेकिन कई बार कोर्ट में कोई याचिका नहीं पड़ती है, तो कोर्ट का जब अगर मान लीजिए कोई बहुत इंपॉर्टेंट इशू है तो कोर्ट उसको खुद ही खुद ही उठा लेता है। तो यहां पे स्वतः संज्ञान दिया गया और जो चीफ जस्टिस सुनीता अग्रवाल ने कहा है कि यह बहुत ही ज्यादा डराने वाला है, हम भी डर गए हैं, it is very very scary. तो ये आप रेप के इंसिडेंट को सप्रेस कर रहे हो, मॉलेस्टेशन के इंसिडेंट को सप्रेस कर रहे हो, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है यहां पे, होमोफोबिया हो रहा है, तो आप क्या कर रहे हो? ये इंटरनल कंप्लेंट कमेटी की, यहां पे इंटरनल कंप्लेंट कमेटी है नहीं कोई भी जिसपे कंप्लेंट किया जा सके, तो आप समझ रहे हो इसके क्या खतरनाक परिणाम हो सकते हैं। ऐसा बोला जस्टिस सुनीता अग्रवाल और जस्टिस अनिरुद्ध पी माई, ये सुन रहे हैं। तो कोर्ट ने बोला है फैकल्टी मेंबर्स के खिलाफ ये एलिगेशंस लगे हैं, रजिस्ट्रार के खिलाफ और डायरेक्टर ऑफ the university जो कि गांधीनगर अहमदाबाद, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर, गांधीनगर अहमदाबाद में ही है, लगभग दस पंद्रह किलोमीटर दूर आप जाएंगे, बहुत ही खूबसूरत गांधीनगर, अक्षरधाम और सारे, मतलब एक वीआईपी एरिया है अहमदाबाद, विद इन अहमदाबाद, ठीक है ना। तो यहां पे गांधीनगर में जो यूनिवर्सिटी है, अब उन्होंने बताया है कि भाई देखो हमने रिपोर्ट पढ़ी है और जो हमने देखा है वो बहुत ही ज्यादा डराने वाला है। ये पूरा स्टेटमेंट है चीफ जस्टिस का। इन्वॉल्वमेंट किसका किसका है?
यहां पे पूरे एडमिनिस्ट्रेशन का है, पूरे तो नहीं लेकिन हां ज्यादातर का है। होल इंसिडेंट को सप्रेस करना, ये दो इंसिडेंट है, this is not the two incident, ये दो इंसिडेंट नहीं है। Molestation, rape, discrimination, homophobia, favouritism और सप्रेसिंग ऑफ वॉइस, इसका भी, इसके भी केसेस हमको देखने को मिले हैं। सबसे बड़ी बात, इंटरनल कंप्लेंट कमेटी है नहीं, हर कॉलेज में इंटरनल कंप्लेंट कमेटी होती है। ये इंटरनल कंप्लेंट कमेटी, अगर कोई भी आपको दिक्कत है तो आप यहां पे कंप्लेंट कर सकते हो। लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन बच्चों को दी ही नहीं जाती आईसीसी के बारे में। उसके बाद जो रजिस्ट्रार हैं वो एफिडेविट दे रहे हैं कि भाई कुछ भी नहीं हुआ है, हमको उन्होंने एक एफिडेविट दिया है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है और आप कृपा करके High Court इस प्रोसीडिंग को क्लोज कर दे। किस तरीके से वो ये बात कह सकते हैं? How dare to say this in the court, जब मैटर हमारे समक्ष है और हम सारी चीजों पे ध्यान दे रहे हैं। कैसे ये बच्चों को प्रोटेक्ट करेंगे हमको समझ में नहीं आता। तो कोर्ट ने ये सारी बातें बोली है जो आरोप लगे हैं यहां पे जीएनएलयू एडमिनिस्ट्रेशन पे कि वहां पे कोई भी सुनवाई नहीं होती है, ऐसे घटनाएं हुई हैं वहां पे, इंटरनल कंप्लेंट कमेटी नहीं है जो वहां पे सुनवाई कर सके। बीएचयू में भी ऐसी घटना हमने देखी, बीएचयू पे भी काफी विवाद हुआ, रेप हुआ वहां पे। देखिए यूनिवर्सिटीज क्या हैं, ये मंदिर है शिक्षा का, शिक्षा का मंदिर, आप समझ रहे हो ना। यहां पे बहुत बड़ी बात बोली, यहां पे अभी कोर्ट में मैं आगे बताऊंगा। तो अगर वहां स्टूडेंट्स के साथ ऐसा होगा तो कैसे चलेगा, स्पेशली लॉ स्टूडेंट्स के साथ। लॉ स्टूडेंट्स के साथ होने का मतलब आप समझ रहे हो कि यही स्टूडेंट्स तो देश को बचाएंगे। दीज, ये जो है, these are the protectors of the law, ये कानून के प्रोटेक्टर्स हैं। तो यहां जो स्टूडेंट है, recorded by the reconstituted fact finding committee, उन्होंने ये इस कमेटी ने ये पूरी की पूरी रिपोर्ट दी है और बोला है कि भाई ये देखिए बहुत ही मुश्किल रहा है। जो कमेटी बैठाई गई थी, है ना, एक कमेटी बैठाई गई, स्टूडेंट्स को बुलाया कि आप अपनी व्यथा बताइए आपके साथ हुआ क्या, तो बहुत स्टूडेंट्स पीछे हट गए। यानी कि ऐसे इंसिडेंट हैं लेकिन बहुत स्टूडेंट्स ने इस पे बात बताई नहीं, क्योंकि उनको पता है कि हम यहां पे पढ़ रहे हैं, अगर कुछ ऐसा बोलेंगे तो हमारे ऊपर गाज गिर सकती है। तो बड़ा मुश्किल रहा उनसे उगलवाने में कि आखिरकार हुआ क्या, आप बताइए, आपका नाम जो है वो डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, तब जाके उन्होंने बताया है। समझ रहे हैं? रिपोर्ट जो है वो 22 फरवरी को सबमिट की गई, की गई थी, ठीक है, प्रॉपर तरीके से उसको कोर्ट में सबमिट किया गया था, रिपोर्ट को पढ़ा गया। उसके बाद High Court ने स्वतः संज्ञान लिया है। सितंबर 2023 में यहां पे जीएनएलयू स्टूडेंट ने ये इंस्टाग्राम में पोस्ट डाला कि सेक्सुअल हरासमेंट और डिस्क्रिमिनेशन होता है इस यूनिवर्सिटी में, ठीक है।
High Court ने उस समय भी ऑब्जेक्शन जब जो यहाँ पे रजिस्ट्रार जगदीश चंद्र है, ठीक है, उनके उस समय जब उन्होंने एफिडेविट डाला था तब भी उनको रिजेक्ट किया था और इस बार भी एफिडेविट को रिजेक्ट किया गया है, ठीक है ना। कोर्ट ने यह भी बोला है कि भाई यूनिवर्सिटी इस तरीके से एक्ट करता है, यह बहुत ही गंभीर आरोप है, वेरी सीरियस। तो आप ऐसे एक्ट करेंगे? प्रोफेसर अंजनी सिंह तोमर भी इसमें इंक्लूडेड हैं, ICC chairperson, independent fact finding committee, ये सब इसको प्रोब कर रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही आरोप, मतलब ये भी बोला गया है कि जो यूनिवर्सिटी है अगर ऐसे, अ, कुछ भी आ रहा है तो उसको इस मामले में बहुत ही गंभीर होना चाहिए। बट यहाँ तो कुछ है ही नहीं यूनिवर्सिटी में कि बच्चे जो है वो अपनी शिकायत दर्ज करा सके या कुछ एक्शन हो सके। ये तो रिजेक्ट करने में लगे हैं कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। कोर्ट ने बोला है कि ये बस आँखों में धूल झोंकने जैसा है और रजिस्ट्रार स्टांस को बोला है कि ये तो ओवर एंशियस सपो एफर्ट है कि बस रफा दफा करो, ठीक है। जिस तरीके से रजिस्ट्रार का बिहेवियर है वो तो बहुत ही गलत है, इसका मतलब दाल में कुछ काला है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे पैनल ने यह भी बोला है कि जो कुछ पॉलिटिकल इन्फ्लुएंशियल पर्सन भी इसमें इन्वॉल्व हैं, ऐसे केसेस में होते हैं। बीएचयू के केस में हमने देखा, यहाँ पे भी हो सकता है ऐसा हो कि पॉलिटिकली इन्फ्लुएंशियल पीपल भी, ये लोग जो पॉलिटिक्स से आते हैं वो भी इसमें इन्वॉल्व हैं। केस को सप्रेस करने की बातें चल रही, क्योंकि अगर केस खुला तो बड़े लोगों की बातें आएँगी। दोस्तों कैमरा ऑफ हो गया था बीच में, चलिए कोई बात नहीं। हाँ, तो यहाँ पे, अ, एक रिपोर्ट का पार्ट पढ़ते हुए चीफ जस्टिस बताते हैं कि जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी में थे वो क्या बता रहे हैं। उन्होंने स्टूडेंट से पूछा कि क्या तुमको डर है, इनहिबिशन मतलब शाय, नर्वस होना, क्या तुम नर्वस हो? क्या जो स्टूडेंट्स इसमें मतलब जो यहाँ पे विक्टिम्स हैं जिनके साथ ये हुआ है, या स्टूडेंट से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि क्या आपको डर है क्या ये अथॉरिटीज का, यूनिवर्सिटी जो यूनिवर्सिटी की अथॉरिटीज हैं, आप डर में हैं? तो आंसर था हाँ, वो डर में थे। इनिशियली जो थे वो नहीं आ रहे थे, लेकिन बाद में बहुत लोगों ने ये बातें बताई हैं, ठीक है, बट एक डर यहाँ पे साफ-साफ दिखा। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये बोली गई है, उन्होंने यूनिवर्सिटी को क्रिटिसाइज करते हुए बोला कि हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं स्टूडेंट्स, भाई देखिए आप यही यहाँ पे कोर्ट ने बोला है कि भाई देखो ये एक ऐसे इंस्टीट्यूट या एक, एक ऐसी जगह पे रह रहे हैं, ये लॉ यूनिवर्सिटी है, और अगर लॉ यूनिवर्सिटी मतलब इनकी आवाज को दबाया जाएगा, सप्रेस किया जाएगा, तो फिर देश में बोलेगा कौन? ये प्रोटेक्टर्स हैं और सबकी आवाज है ये, यही आगे जाके हमारे प्रोटेक्टर्स बनेंगे, लॉ के प्रोटेक्टर्स बनेंगे। आप समझ रहे हो, यही लेक्चर्स लेंगे, सेमिनार्स लेंगे, हर चीज यही कंडक्ट करने वाले हैं, देश को रिप्रेजेंट करने वाले, जनता को रिप्रेजेंट करने वाले। लेकिन जब इनकी आवाज को दबाया जाएगा तो कैसे काम चलेगा, इसका कोई मतलब ही नहीं। तो ये बहुत ही ज्यादा डराने वाला है। तो यहाँ पे हम अपना मुंह दिखाने लायक नहीं रहेंगे समाज को, हमारा जो ये स्टेट है ये किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगा अगर ऐसी चीजें हो रही हैं, और हम सब इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। हाई लेवल इंक्वायरी यहां पे चाहिए जो जी एन एल यू और या उसके फैकल्टी मेंबर्स हैं। और सबसे बड़ी बात है कि भाई इनका कोई पर्सनल ग्रज तो है नहीं किसी फैकल्टी मेंबर्स के ऊपर कि पर्सनल किसी को प्रॉब्लम है, भाई ऐसा हुआ होगा तभी ये लोग बोल रहे हैं। तो ये पूरा का पूरा जी एन एल यू के ऊपर आरोप लगे हैं। अब क्या सच्चाई है क्या नहीं वो तो आगे आने वाला वक्त ही बताएगा, बट, uh, चीजें तो डराने वाली हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.